भगवान ने अर्जुन से कहा, त्रिविधम नरकस्येदम द्वारम नाशनमात्मन। नरक के तीन द्वार हैं, सबसे खास। त्रिविधम नरकस्येदम द्वारम नाशन, ये सर्वनाश करने वाले हैं। कौन कौन? काम क्रोध तथा लोभ तस्मादेतत्रयम त्यजेत। काम, क्रोध, लोभ, ये तीन शत्रु हैं बड़े बलवान, इनको छोड़ दे। अर्जुन मुस्कुराया, अरे महाराज बड़े आराम से आपने कह दिया छोड़ दे। अरे ये माया के सेनापति है, ऐसे कोई खिलवाड़ तमाशा है, खो छोड़ दे। तो ठाकुर जी ने कहा, अच्छा दो को छोड़ दे, काम एष क्रोध एष रजोगुण समुद्भवा, ये दो दोष बलवान है, काम क्रोध। फिर भी नहीं, अर्जुन ने कहा समझ गए। तो उन्होंने कहा अच्छा तो एक छोड़ दे। विहाय कामान जस सर्वान पुमांश्चरति निष्प्रिया, काम छोड़ दे, कामना छोड़ दे संसार की। ये पांच प्रकार की कामना होती है, बस छठी कोई कामना ही नहीं होती, क्योंकि और छठवीं कोई ऐसी चीज है ही नहीं। हमारी ज्ञानेंद्रियां ही कामना करती हैं। ये हाथ कोई कामना नहीं करता, पैर कोई कामना नहीं बनाता, ये कर्म इंद्रियां हैं। ये पांच ज्ञानेंद्रियां, उनके साथ उनका जो गवर्नर है मन, बस यही है हमारे दुश्मन। तो महाराज कामना छोड़ दे और क्रोध को लिए रहे, लोभ को लिए रहे, ईर्ष्या को लिए रहे।
अरे तमाम शत्रु तो हैं हमारे पीछे। देख, ऐसा है कि ये कामना बना लेता है जब कोई, तो फिर उसी के बाद और सब शत्रु आते हैं। सबकी जननी है कामना बनाना। क्यों? अगर कामना पूरी हो गई तो लोभ आ गया, आ गया लोभ। एक लाख हो गया आज, लेकिन क्या होता है एक लाख से दो लाख होना चाहिए। एक आदमी की अभी तो आजकल एक खेल होता है ना, उसमें पांच करोड़ का इनाम मिला, तो उसके पास दस करोड़ की डिमांड आ गई रिश्तेदारों की, चारों ओर से, हमारी लड़की की शादी में कुछ दो, हमारे इसमें कुछ दो। उसको पागल हो गया, नींद ना आवे, कहाँ भाग जाए। और अभी मिला नहीं, डिक्लेयर हुआ। और वो प्लान बना रहा है, इस पांच करोड़ को क्या करना चाहिए, आगे बढ़ाना चाहिए, कौन सा व्यापार करें, अपन तो कुछ जानते वानते नहीं, वो मामूली आदमी है। अब एक करोड़ों का व्यापार साधारण आदमी करे कैसे? कौन सा व्यापार करे? व्यापार में तो बड़ी बुद्धि की आवश्यकता है। तो ऐसे ही कामना पूरी होते ही जो प्रतिलाभ लोभ अधिकाई, लाभ हुआ तो लोभ आया, और हमेशा तो लाभ होगा नहीं। मनुष्य के जीवन में दोनों चीजें होती हैं, लाभ भी हानि भी, जीवन भी मरण भी, जश भी अपजश भी, दोनों प्रारब्ध से संबद्ध हैं और वर्तमान से भी संबद्ध हैं। ये हमारा मन कभी अच्छा कर्म करवा लेता है, कभी खराब कर्म करवाता है, दोनों प्रकार का करवाता है।
और अगर कामना पूरी नहीं हुई तुरंत क्रोध, एक सेकंड नहीं, देर नहीं लगती। है बेटा जरा हमारी चप्पल ला दे, नहीं उठा, थोड़ा गुस्सा आया। हमने कहा हमारा चप्पल ला दे, फिर भी नहीं उठा। क्या है राक्षस पैदा हुए हैं। अब गुस्सा बढ़ता जा रहा है। <laughs> कहा इसको एक आध झापड़ लगा देना चाहिए। इधर आ। मैंने तुझसे चप्पल मंगाया था, बहरा है। तो पशु हो गया। हाँ। तो ये काम के द्वारा ही क्रोध और लोभ पैदा होते हैं। दो में एक पैदा होगा, होगा, होगा। अरे भाई या तो कामना पूरी होगी या तो नहीं होगी, तीसरा क्या होगा? पूरी हुई लोभ आया, नहीं पूरी हुई क्रोध आया। इसी प्रकार जो हमारे लाभ में हेल्पर कोई दिखाई पड़ा तो वहां राग हो गया, इसने हमारा काम करा दिया, बड़ा भला आदमी है, आओ भाई रहो भाई, अरे भाई इनको कुछ खातिर करो। और किसी ने काम बिगाड़ दिया हमारा, द्वेष हो गया उससे। ये सब आगे की बीमारियां कामना पर निर्भर है। जड़ वो है, कामना न करो सब बीमारी खत्म। इसलिए भगवान ने कहा तू कामना छोड़ दे। अर्जुन ने पूछा महाराज ये कामना संसार की है क्यों, इसका कोई रीजन होगा? और सबकी अलग अलग कामना क्यों है? किसी की कामना है बस हमको तो प्राइम मिनिस्टर बनना है, अब लग गया उसके पीछे, बीबी बेटा बेटी सब की परवाह नहीं।
सबकी अलग अलग कामना एक बलवान है। अलग अलग क्यों है? तुमने भगवान ने कहा संगात संजायते कामः। जहां अटैचमेंट होता है वही कामना होती है। बेटे में अटैचमेंट है और बेटा इंग्लैंड में है, उसकी कामना बार बार हो रही है, कब आएगा, अरे जल्दी आ जाना। वो कहता है छुट्टी नहीं है, अरे छुट्टी ले ले। <laughs> बाप परेशान है। शराबी कहता है शराब लाओ, अरे रसगुल्ला खा ले, शराब लाओ, शराब गंदी चीज। अरे गधे तू क्या जाने, रसगुल्ला पसगुल्ला कुछ नहीं होता शराब के आगे। उसका अटैचमेंट है। और पंडित जी बगल में बैठे हैं, उनकी तरफ इशारा करता है शराबी, थोड़ा लीजिए ना। बदतमीज, शराब हमारी तरफ दिखा रहा है, गंदा आदमी। उसको नहीं हो रही है कामना, उसको कामना गंगा जल की हो रही है। तो जिसका जहां अटैचमेंट होता है उसी की कामना होती है। विचित्र विचित्र कामनाएं हैं। हाँ, कोई कहता है मैं दूध पीता हूं तो उल्टी हो जाती है। और सुनो, <laughs> सबका अलग अलग, जहां जिसने अटैचमेंट कर लिया बस उसी के <laughs> हाय सिगरेट। <laughs> अरे भाई जरा चाय लाना, <laughs> दिन भर चाय पी रहा है। हाँ, अटैचमेंट भी कई लिमिट का होता है। हाँ, एक लड़का है, उसका अटैच, उसकी अटका, उसमें अटैचमेंट बीबी का सबसे ज्यादा है, माँ बाप का उससे कम है, दोस्तों का उससे कम है, नौकर का उससे कम है। अटैचमेंट सबका है, लेकिन अंतर है।
तो जिसका जितना अटैचमेंट होता है उसकी उतनी कामना होती है बलवान। तो भगवान कहते हैं संसार संबंधी कामना से ही सारी बीमारी है, सब दुख खाते हैं, तो कामना छोड़ दें। सुनने में तो अच्छा लगता है, लेकिन कामना या अटैचमेंट जो आप रीजन बता रहे हैं वो क्यों होता है? वो संग से होता है। किसी ने कहा इसमें बड़ा सुख है, डकैती डालें, चलो एक दिन में करोड़पति बनेंगे यार। ये पढ़ाई लिखाई, फिर नौकरी, गुलामी, और फिर जिंदगी भर में क्या मिला? पच्चीस लाख फंड मिला। बहुत बड़े ऑफिसर थे तो। जैसा संग होता है बस उसी तरह की वो कामना। अरे यार एक बार तो पी के देखो, शराबी कहता है, अरे, हम बताएंगे नहीं किसी से, इधर आओ प्राइवेट। सब मेरी शराब की पीते हैं विदेश वाले भी, क्या देखें कैसा होता है। अब पिया तो नशा हो गई, अब नशे में अपना दोनों मिल गए, हाँ यार मजा तो आ गया। तो उन्होंने कहा फिर कल फिर आना। अरे तुम पैसा मत खर्च करो, आया करो, तुम तो हमारे जिगरी दोस्त हो। वो पैसे वाला है, इसीलिए वो जाल में फंसा रहा है कि अभी हम फ्री में पिलावें, बाद में इससे खूब पिएंगे। <laughs> तो ये संग से एक बाप के चार बच्चे, जिसको जैसा संग मिल गया, एक भगवान की ओर चल पड़ा, एक चोरी डकैती में चला गया, एक शराबी कबाबी हो गया। बाप बेचारा क्या करे वो, अरे वो तो बिगड़ गया, वो तो ऐसा हो गया, वो तो ऐसा हो गया। तो बहरहाल जैसे भी बीमारी पैदा होती है, ये कामना अगर हम काट दें, न करें, ऐसा कभी हो सकता है? हाँ हाँ होता कैसे नहीं। अच्छा, जब आप लोग गहरी नींद में सोते हैं, गहरी नींद, सुषुप्ति कहते हैं उसको। चार अवस्था होती है ना, एक जागृत, इसका हमको अनुभव है, हाँ, एक स्वप्न, सपना देखते हैं ना आप लोग, तो वो तो ऐसे ही होती है जागृत की तरह, उसमें भी कामना बनती है, उसमें भी क्रोध आता है, उसमें भी भय होता है, प्रत्यक्ष लगता है। सपना ऐसा नहीं लगता उस समय की ये सपना देख रहा हूं। अब तीसरी अवस्था है सुषुप्ति, वो बराबर नहीं मिलती, कभी कभी मिलती है, कभी एक घंटे को, कभी दो घंटे को, लेकिन जब भी मिलती है तो उसमें मन का वर्क नहीं होता। जब मन का वर्क नहीं होता तो कामना कौन बनाएगा? डॉक्टर इंजेक्शन दे करके बेहोश कर देता है, अब कामना खत्म हो गई, अब काटा पीटी कर रहा है, हमसे कोई मतलब नहीं, हम विदेह बने हुए हैं। जब आंख खुली, होश में आए, अरे यहां दर्द हो रहा है। <laughs> तो सुषुप्ति अवस्था में हमको अनुभव है, कामनाएं नहीं रहती, तो कितना अच्छा लगता है जब कोई उठता है, आज बड़े सुख से सोए, आ, मजा आ गया। बीबी भी है, बेटा भी है, मां भी है, बाप भी है, आईएएस भी है, सब में सुख है, लेकिन गहरी नींद वाला सुख जो है वो सबसे बड़ा है। बीबी को चिपटाए हुए सोया और गहरी नींद आ गई, भाड़ में जाए बीबी। बेटे को चिपटा करके सोया, बेटा मर गया रात को, मर जाए भाड़ में जाए, हम आ गहरी नींद आ रही है। <laughs> ये कामना रहित अवस्था है, लेकिन ये टेम्परेरी है, <laughs> ये ऐसा नहीं है सदा के लिए होती हो।
तो टेम्परेरी तो रोज होती है सौ बार। बड़ी भूख लगी है, कोई कुछ खिला दो, ले रसगुल्ला खा ले, एक दो चार पांच छह सात आठ दस, है बस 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 बस। अब कामना, अब कामना नहीं, अब, अब, अब उल्टी हो जाएगी, बस बस अब नहीं खाऊंगा। <laughs> कामना चली गई, फिर भूख लगी, फिर कामना आई। <laughs> तो ये टेम्परेरी से हमारा काम नहीं बनेगा। नित्य कामना त्याग हो तो ये असंभव है, क्योंकि हम आनंद ब्रह्म के अंश हैं और आनंद पाना हमारा नेचर है, ये कारण है। कोई आनंद दे दे, बस कामनाएं खत्म सदा को। कौन दे दे? किसी के पास हो तब तो दे दे, और अगर किसी के पास है भी तो वो देने का कानून नहीं है भगवान का। अरे भगवान ने सबके अंदर बैठे हैं, क्यों नहीं दे देते? आनंद सिंधु आपके हृदय में बैठा है, साधारण आनंद आनंद नहीं। तो कामनाएं समाप्त नहीं की जा सकती, क्योंकि समाप्त करने वाला मन है और वो कहता है कि हमको आनंद दो, नित्य आनंद दो, तो टेम्परेरी को हम छोड़ देंगे। अब तुम नहीं देते हो तो फिर भाई यही सही, किसी को रसगुल्ला खीर पूड़ी नहीं मिले, गरीब है, सूखी रोटी सही, पेट तो भरे। तो महापुरुष और वेद शास्त्र कहते हैं कि देखो भाई, हम बतावें तरकीब क्या, भगवान की कामना कर लो, बस बात खत्म। खाली घुमा दो, वही इंद्रियां, वही शरीर, वही मन, वही बुद्धि, खाली एरिया बदल दो। इधर खतरा है, इधर आ जाओ, इधर गोली चल रही है, उधर मत जाओ, इधर आ जाओ। बस कामना बनाना है, जैसे संसार की बनाया है आनंद के लिए, ऐसे ही उधर आनंद है। इस फैक्ट को पक्का डिसाइड कर लो, करते हो लेकिन पक्का नहीं करते। कभी करते हो फिर भूल जाता है, फिर इधर आ जाते हो, फिर जब चप्पल पड़ी इधर की तो फिर करते हो पक्का, हाँ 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 वो शास्त्र ठीक कहता है, गुरुजी ठीक कहते हैं, ये सब स्वार्थी हैं, सब मक्कार हैं। और थोड़ी देर में फिर खत्म हो गया, फिर इधर ही आ गए। <laughs> हाँ, ऐसा होगा, लेकिन हिम्मत न हारो। इधर आ जाए फिर उधर ले जाओ, इधर आ जाए फिर उधर ले जाओ, तो बार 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 ले जाते ले जाते फिर लगने लगेगा। शराबी को पहले ही शराब की लत नहीं लग गई, पहले जबरदस्ती पिया है उसने, दोस्त के कहने से बदबू भी आई, मन भी मचलाया, लेकिन बाद में जो मस्ती आई तो वो, वो बढ़िया चीज थी, सब दुख भूल गया था। फिर दूसरे दिन, चार दिन, दस दिन, बीस दिन, पच्चीस दिन, दो महीना, जितना अधिक पीता गया उतने अटैचमेंट बढ़ता गया। तो यही उपाय बताया भगवान ने, अर्जुन मन बहुत चंचल है, यही बोल रहा है ना, चंचलम मन कृष्ण प्रमाथि बलवत दृढ़म। एक ही बात को बार बार दोहरा रहा है अर्जुन। प्रमाथि वही अर्थ, बलवत वही अर्थ, दृढ़म। और फिर एग्जाम्पल देता है, तस्याहम निग्रहम मन्ये वायोरिव। भगवान ने कहा मुझे मालूम है तू उपदेश दे रहा है मुझे, मन बड़ा चंचल है। अभ्यासेन तो कौन्तेय वैराग्येण च गृह्यते। दो चीज कर, एक वैराग्य, अर्थात ये डिसीजन पक्का कर, यहां आनंद नहीं है, ये तो हमारे शरीर चलाने को भगवान ने बनाया है, ये पक्का कच्चा नहीं, इसी को वैराग्य कहते हैं। लेकिन ये वैराग्य डिसाइड करने वाला टेम्परेरी रहेगा, इसलिए इधर का अभ्यास कर, मेरी ओर लगा, इधर से हटा के इधर लगा। दर्शन शास्त्र इसी को पहले ही से कह चुके हैं, अभ्यास वैराग्याभ्याम। खाली वैराग्य से नहीं होगा काम कि मन से सोचो ये हमारे नहीं है, ये हमारे नहीं है, ये सब स्वार्थी है, ये सब संसार वाले सब धोखा है, यहाँ आनंद नहीं। अरे है नहीं तो कहाँ है? <laughs> ये बताओ। ये मशीन कहती है हम चलते रहेंगे, ऐसा मन है, एक क्षण को हम चुप नहीं रहेंगे। अगर यहाँ नहीं है तो कहाँ है, जल्दी बोलो। हम तो आज्ञा मानने को तैयार हैं, जहां आनंद आप बतावें उधर चल पड़ेंगे। भाई ये हमको नहीं मालूम कहाँ है, तो फिर हम इधर ही जा रहे हैं। <laughs> ये तो किसी किसी भाग्यशाली को मालूम होता है कहाँ है आनंद, कैसे मिलेगा। ये कोई मजाक नहीं है। अरे आज छह सात अरब आदमी है, कई आदमी को ये तत्व ज्ञान है जो आप लोगों को है, जो बैठे हैं, कि श्याम सुंदर के लिए निष्काम आंसू बहाने से ही हमारा दिव्यानंद मिलेगा। <laughs> कोई जप कर रहा है, कोई पाठ कर रहा है पुस्तक का, कोई चारों धाम में घूम रहा है, सबके गुरुजी ऐसे ही बताते हैं। तो बड़ा भाग्य वाला कोई हो कि उसको सही मार्ग बताने वाला मिल जाए और वो जान जाए, तो फिर उसका क्या करना होगा जानने के बाद? श्रोतव्य मंतव्य, उसका बार बार चिंतन, बार बार चिंतन। यहाँ आनंद नहीं है वहां है, यहाँ आनंद नहीं है वहां है। फिर अटैचमेंट उधर हो जाएगा। भगवान ने बड़ा सुंदर वेद व्यास की वाणी में बताया है, विषयान ध्यायतश्चित्तम विषयेषु विसज्जते। संसार में सुख है, ये बार बार चिंतन करने से संसार के सामान में अटैचमेंट हो जाता है। और माम अनुस्मरतश्चित्तम मय्येव प्रविलीयते। और अगर मुझमें सुख है, ये बार बार सोचो। बार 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 का मतलब दो चार दस बार नहीं, जितना अधिक बार सोचो। तैल धारावद अविच्छिन्न चिंतन बता रहे हैं शास्त्र वेद। तेषाम नित्याभियुक्ता नाम यो माम स्मरति नित्यशः सदा। अरे सदा कैसे होगा? अरे जितना अधिक हो सके करो, फिर धीरे धीरे वो बढ़ेगा, एकदम नहीं हो जाएगा सदा। ये जो लोग घबरा करके और जाके जंगल में बैठ जाते हैं तो बारह घंटे बाद वो लौट आते हैं। <laughs> अरे भूख लग रही है, अरे यहाँ तो कोई नहीं है, अरे जंगल में डर लग रहा है, तो काहे को भाग के आए? <laughs> अरे पहले अभ्यास करो। तो अभ्यास जितना करोगे, हाँ जा रहा है कार चलाते हुए, हेलो, हाँ हाँ ठीक है, उनको ऐसा कह दो वहां चला जाए और वहां तुम वहां संभाले रहना। हेलो, बात कर रहा है, स्टीयरिंग भी संभाले, पैर भी ब्रेक क्लच सब पे जा रहा है बाकायदा। कहाँ जाना है ये भी याद है, पीछे से हार्न हो रहा है ये भी याद है, उसको साइड देना है ये भी याद है। वाह कमाल है। लेकिन ये कमाल एक मिनट में नहीं हुआ, अभ्यास करने से हुआ है। तो अभ्यास से अर्जुन डबल अभ्यास करना होगा। यहां से मन हटाने का बाय रीजन समझ करके, और यहां लगाने का वो भी समझ करके। और वो समझना क्या है, हम तो स्वार्थी हैं, यहां आनंद नहीं है वहां है। अठारह बीस साल की लड़की ससुराल गई, उनने कहा ये हमारा है सब कुछ, वो नहीं है जहां अभी तक थे। बस डिसाइड कर लिया एक सेकंड में। तो इतनी जल्दी तो हम लोग नहीं कर पाएंगे डिसाइड, लेकिन अभ्यास करते करते। धन्यवाद।
वेद कहता है, उत्तिष्ठत, जाग्रत, प्राप्य वरान निबोधत। आए मनुष्यो, अब इससे बड़ी और कोई इंपॉर्टेंट योनि नहीं है जो तुमको दिया है मैंने। है तो शरीर चौरासी लाख के, लेकिन तुमको हमने जो ये दिया है मानव देह, ये सबसे ऊंची है, इसके आगे बस भगवत प्राप्ति है। तो देखो, नीचे मत जाना, अब ऊपर जाना। उद्यानम ते पुरुष नावयानम। वेद कहता है, अरे मनुष्य, तेरा लक्ष्य ऊपर को जाना होना चाहिए, ऊपर जाओ। माने अंतिम जो लक्ष्य है भगवत प्राप्ति का, उसे प्राप्त कर। अरे तो कैसे करूं? प्राप्त बरान निबोधत, महापुरुष के पास जा, जिसको मैं मिल चुका हूं उसके पास जा। और क्या करूं जाके? निबोधत, ज्ञान प्राप्त कर। खाली बोधत न नहीं, निबोधत निश्चय भी कर ले, विश्वास कर ले उनकी बात पर, गांठ बांध ले, तब चलेगा प्रैक्टिकल। अब अगर ऐसे सुन लिया लापरवाही से, हाँ हाँ समझ गए समझ गए, <laughs> हाँ यही तो हम लोग कर रहे हैं, निश्चय नहीं करते, नी नहीं लगाते, बोधतो तक पहुंच गए, हाँ समझ में आ गया। समझ में आने से क्या होगा? समझ में आ गया इस शरबत में जहर मिला है, लेकिन मीठा लगता है, चलो पियो देखा जाएगा। एक वाक्य है हम लोगों के पास, देखा जाएगा। <laughs> देखा क्या जाएगा? तुम्ही को भोगा जाएगा, देखा जाएगा नहीं होगा।